पाकिस्तान में पिछले कई दिनों से सत्तापक्ष और विपक्ष के बीच राजनेतिक मैस देखने को मिला जिसमें सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है का ज्यान देने वाले इमरान खान क्लीन बोल्ड हो गए हाला कि पाकिस्तानी सदन में अमपायर ने इमरान को एक जीवंदान तो जरूर दिया था लेकिन थर्ड अमपायर के डिसीजन यानि नियाले के फैसले ने इमरान को बोर्या विस्तर लपेट के वापस पवीले लोटने पर मजबूर कर दिया अब पाकिस्तान के राजनेतिक पिछ पर बैटिंग करने के लिए नय बल्लेबाज शहबाज सरीफ उतरने वाले हैं यानि कि अब शहबाज सरीफ की ताजपोसी पाकिस्तान के अगले वजीर आजम के तोर पर तैमानी जा रही है इस बीच भारत में शहबाज के पिएम बनने के लिए लगातार प्रातना की जा रही है आप ये सुनकर चौक जरूर रहे होंगे लेकिन सच यही है दरसल पंजाब के अम्रित्सर जिले में गाम जाती उम्रा है यह गाउं सहबाज का पैत्रिक गाउं है इसी गाउं में रविवार को गुर्द्वारे में चारदी कला के लिए पूजा हुई आपको बता दें कि शरीफ का परिवार आजादी से पहले पाकिस्तान चला गया था हालांकि इस दोरान भी है फैमली यहां के अस्थान ये लोगों के संपर्क में रही यहां तक कि उन्हें खाड़ी देशों में नौकरी दिलाने में लोगों की मदद भी की सहवाज के परिवार ने दुबई में अपने कार खाने में जाती उम्रा गाउं के कई लोगों को नौकरी दी है डाक्टर दलीबाग सिंग नाम के एक शक्स ने कहा कि उर्व क्रिकेटर इमरान खान को प्रधान मंत्री के पत्स बेदखल किये जाने के कुछ घंटो बाद रविवार को गाउं के लोग गुर्द्वारा कलीधर साहिब में जमा हो गए यह गुर्द्वारा जिस जमीन पर बना है वा कभी सहबाज सरीब के परिवार का हुआ करता था गुर्द्वारे में उनकी चारदी कला के लिए प्रात्ना की गई दलिबाग सिंग ने बताया कि उनके पिता स्वरगिये मस्सा सिंग सहबाज के पिता मिया मुहम्मद सरीब के मित्र थे सहबाज का परिवार 1932 में पाकिस्तान चला गया था नवाज कजन्म 1929 में और सहबाज कजन्म लाहोर में 1951 हुआ दलिबाग ने आगे कहा शहबाज सरीब 2013 में यहां आये थे जबकि हम दो बार लाहोर में उनके परिवार के घर गये थे 1964 में वो अपने पिता के साथ गाव आये थे उसके 49 साल बाद में पाकिस्तान पंजाब प्रांद के मक्वंत्रे बने और सीयम रहते 15 सिसंबर 2013 को जाती उम्रा आये थे शहबाज ने 2013 में अपनी आत्रा के दोरान अपने पिता के शरब्दों को याद करते हुए कहा था वा कहते थे इस गाव में हमारा एक मात्र मुस्लिम परिवार था और हर कोई सदभाव में रहता था जब शहबाज अपने पैत्रिक गाव गए थे तब पंजाब के मुक्वंत्री प्रकास सिंग बादल ने शहबाज का गर्म जोसी सस्वागत किया था दोरे से पहले उन्होंने गाव के मेक ओवर का आदेश दिया था और 3.5 करोन रुपए की विकास पर योजनाओं को मंजूरी दे थी जिसका घाटन सहवाज ने किया था इसके अलामा परिवार ने उनके परदादा मिया मुहम्मद वक्स की कब्र का भी दौरा किया था और चादर चड़ाई थी वहीं अब जाती उम्रा की लोगं को उमीद है कि एक बार सहवाज पाकिस्तान के पियम बन गए तुह भारत और पाकिस्तान के बीच रिवादास्पत मुद्दों का समाधान जरू करेंगे और दोनों मुलकों के बीच रिस्ते बेहतर होंगे